नमस्कार and welcome to esmartereveryday channel. दोस्तों आप सभी के लिए बहुत ही बम्पर वैकेंसी आ चुकी है। जो भी कैंडिडेट Home Guard की पोस्ट पे जाना चाहते हैं और उनके पास 7वीं और या 10वीं पास योग्यता है तो दोस्तों आप जो है Home Guard बन सकते हैं। और जिसमें दोस्तों 1478 यहाँ पर कुल वैकेंसी रिलीज किया गया है। इस वीडियो में मैं आपको एग्जाम पैटर्न, फिजिकल आपका क्या रहेगा, कितनी हाइट मांगी गई है, कितना चेस्ट मांगा गया है, रनिंग कितनी है, इसके बाद दोस्तों आपको अप्लाई कैसे करना है, एक ही वीडियो में मैं आपको पूरी कंप्लीट जानकारी यहां पर देने वाला हूं। तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। उससे पहले चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करने के साथ साथ दोस्तों नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस करके रखें, क्योंकि आपको इस चैनल पर दोस्तों 100% ऑथेंटिक एंड जेन्युइन निकली गवर्नमेंट भर्ती के बारे में ही जानकारी दी जाती है। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं इसके रिगार्डिंग यहाँ पर नोटिफिकेशन है। आपको जो भी जानकारी आपको बताई जाएगी 100% ऑथेंटिक निकली जो नोटिफिकेशन है उसी के माध्यम से आपको जानकारी मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो Home Guard की वैकेंसी निकल के आई है, झारखंड गृह रक्षा वाहिनी धनबाद में इस वैकेंसी निकाला गया है, जिसका विज्ञापन संख्या नंबर यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। और इसमें दोस्तों इसको अप्लाई करना है आपको ऑनलाइन ही, ऑनलाइन आवेदन करने का भी प्रोसेस मैं आगे इस वीडियो में आपको बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर पोस्ट देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर ग्रामीण गृह रक्षकों के लिए यहाँ पर भर्ती देख सकते हैं, जिसमें पुरुष महिलाओं के लिए भी यहाँ पर सीटें हैं और यहाँ पर अलग अलग प्रखंड वाइज यहाँ पर वैकेंसी को बांटा हुआ है। तो टोटल यहाँ पर हम बात करें ग्रामीण गृह रक्षकों के लिए यहाँ पर देख सकते हैं 638 यहाँ पर कुल वैकेंसी रिलीज किया गया है। इसी प्रकार से यहाँ पर शहरी गृह रक्षकों की बात करें तो 840 यहाँ पर कुल वैकेंसी रिलीज किया गया। इसके अलावा दोस्तों हम बात करेंगे कि यहाँ पर उम्र क्या होना चाहिए। देखिए इस पोस्ट को अप्लाई करने के लिए आपका एज का जो कैलकुलेशन है 1/1/2023 से किया जाएगा। मतलब 1/1/2023 से आपका जो डेट ऑफ बर्थ है उसको कैलकुलेट कर लेना है कि 1/1/2023 से आपकी मिनिमम उम्र जो है 19 वर्ष होनी चाहिए और मैक्सिमम यहाँ पर 40 वर्ष तक कैंडिडेट जो है आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ भी यहाँ पर मेंशन कर रखा है 1/1/1983 से लेकर 31 दिसंबर 2003 के बीच जो भी कैंडिडेट आते हैं वो सभी कैंडिडेट यहाँ पर Home Guard बन सकते हैं, इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा योग्यता के बारे में बात करें तो योग्यता दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, ग्रामीण गृह रक्षकों के लिए अगर आप आवेदन कर रहे हैं तो उसके लिए सिर्फ 7वीं पास यहाँ पर मांगा हुआ है और शहरी गृह रक्षकों के लिए यहाँ पर 10वीं पास यहाँ पर मांगा हुआ है, ठीक है। इसके अलावा शारीरिक मापदंड की बात करें तो यहाँ पर देखेंगे ग्रामीण और शहरी दोनों के लिए यहाँ पर जो है लंबाई देख सकते हैं पुरुषों की 162 सेंटीमीटर और 162 सेंटीमीटर जो हाइट है सामान्य OBC category और BC category को यहाँ पर होना चाहिए और 157 सेंटीमीटर अनुसूचित जनजाति का यहाँ पर मांगा गया, महिलाओं का 148 सेंटीमीटर यहाँ पर हाइट होनी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर सीना देख सकते हैं पुरुषों का 79 है, जिसमें यहाँ पर सामान्य ओबीसी बीसी कैंडिडेट है, और 76 दोस्तों अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति का यहाँ पर मांगा गया है, ठीक है। और इसमें दोस्तों टेक्निकल यानी कि तकनीकी क्षमता सिर्फ तकनीकी शहरी दक्ष शहरी गृह रक्षकों के अभ्यर्थियों के लिए, मतलब इसमें जो है तकनीकी वाली भी भर्ती यहाँ पर निकाली गई है, जिसमें दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कौन कौन से पोस्ट यहाँ पर शामिल है। यहाँ पर चिकित्सक, अभियंता, इसके अलावा नर्स की है, कंप्यूटर की है, कंप्यूटर ऑपरेटर की है, इसके अलावा टंकन की है, इसके बाद यहाँ पर जो है इसमें रसोईया, बढ़ई, मोची, धोबी, नाई, बिजली मिस्त्री, बहुत सारे यहाँ पर पद जो है यहाँ पर निकाला गया है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों हम बात करेंगे कि यहाँ पर देख सकते हैं कि शारीरिक जांच परीक्षा मतलब जो है 1 मील की दौड़ होगी, ऊंची कूद, लंबी कूद, शॉर्ट फुट यहाँ पर होने वाला है आपका जो है पीटी एग्जाम में, ठीक है। जिसमें दोस्तों हम जाँच की बात करें तो दौड़ 1 मील की दौड़ जो होगी पुरुषों के लिए यहाँ पर देख सकते हैं 5 मिनट या उससे पहले कोई कैंडिडेट यहाँ पर जो है 1 मील की दौड़ यहाँ पर कंप्लीट कर लेता है तो उसको यहाँ पर जो है 20 अंक मिलेंगे, और 5 मिनट से अधिक समय लेता है लेकिन 6 मिनट से कम लेता है तो 10 अंक मिलेंगे, और 6 मिनट से अधिक समय लेने वालों को यहाँ पर जो है अयोग्य माना जाएगा, ठीक है, वो बाहर हो जाएंगे, ठीक है। इसके इसी प्रकार से महिलाओं का देखेंगे 8 मिनट या उससे पहले कोई महिला जो है 1 मील की रेस जो है कंप्लीट कर लेती है उसको 20 अंक मिलेगा, और 8 से यहाँ पर जो है 8 मिनट से 10 मिनट तक यहाँ पर कोई महिला रेस कंप्लीट करती है तो 10 अंक दिए जाएंगे, और 10 मिनट से अधिक कोई महिला जो है रेस कंप्लीट करती है तो उसको अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा, ठीक है। ऊंची कूद यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, जिसमें न्यूनतम जो है 4 फीट अगर कोई महिला पुरुष यहाँ पर कूदता है तो उसको 5 अंक दिए जाएंगे, और महिलाओं का न्यूनतम यहाँ पर 3 फीट यहाँ पर रखा गया है ऊंची कूद। इसी प्रकार से यहाँ पर जो है बांट रखा है कितने कितने फीट आप कूदते हैं तो उस हिसाब से आपको अंक मिलेगा, और 5 फीट से अधिक आप कूदते हैं तो आपको पुरुषों के लिए 10 अंक दिया गया है, और 4 से अधिक कोई महिला यहाँ पर ऊंची कूद कूदती है तो यहाँ पर 10 अंक दिया जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से लंबी कूद है, शॉर्ट पुट है, यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। इसी प्रकार से यहाँ पर जो है तकनीकी दक्ष शहरी गृह रक्षकों के लिए यहाँ पर देख सकते हैं, जिसके लिए यहाँ पर जो है 1 मील की दौड़ इनकी होने वाली है। और पुरुषों की दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं 6 मिनट या उससे पहले कोई पुरुष जो है ये रेस कंप्लीट कर लेता है 1 मील की तो उसको यहाँ पर 20 अंक मिलेगा, और महिलाओं के लिए यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो सभी का यहाँ पर जो है अलग अलग, मतलब आपको कोशिश ये करना है कि जो समय दिया गया है उस समय के भीतर ही आपको आ जाना है, और अच्छा जो यहाँ पर फिजिकल आप अच्छा करेंगे तो ये इसके मार्क्स जो है यहाँ पर जुड़ने वाले हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे हिंदी लेखन क्षमता परीक्षा में शारीरिक जांच परीक्षा में जो भी कैंडिडेट सफल होंगे उनको हिंदी लेखन क्षमता की परीक्षा में शामिल होना पड़ेगा, जिसमें दोस्तों ग्रामीण गृह रक्षकों के लिए 7वीं कक्षा से रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन वगैरह जो पूछे जाएंगे, और 10वीं कक्षा के स्तर के लिए यहाँ पर जो है शहरी गृह रक्षकों के लिए यहाँ पर जो है 10वीं कक्षा के स्तर से अनुसार लेखन क्षमता की जाँच की जाएगी, ठीक। क्वालिफाइंग मार्क्स जो है दोस्तों यहाँ पर 100 में से आपको 30 तो आपका होना ही होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा तकनीकी यहाँ पर दक्षता परीक्षा में यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं इसमें भी दोस्तों यहाँ पर जो है 100 अंक का यहाँ पर जो है यहाँ पर आपका पूर्णांक जो बनेगा 100 अंक के आधार पर बनेगा, जिसमें 30 अंक तो आपका होना ही होना चाहिए, ठीक है। यही सारी चीज़ें दोस्तों। और इसमें दोस्तों यहाँ पर बता रखा है कि जो अभ्यर्थी राष्ट्रीय स्तर खेलकूद पुरस्कार में जो पुरस्कृत हुई हैं, जिनके पास खेल में किसी प्रकार का कोई सर्टिफिकेट वगैरह है, तो उनको दोस्तों यहाँ पर जो है अलग से यहाँ पर अंक मिलेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं स्थान प्रथम, द्वितीय, तृतीय स्थान के लिए कोई राष्ट्रीय के लिए राष्ट्रीय स्तर पर खेले हैं उनको 6 अंक, और द्वितीय स्थान आए हैं उनको 4 अंक, तृतीय स्थान आए हैं तो 2 अंक, और राज्य स्तर में खेले हैं तो उनको यहाँ पर प्रथम जो आए हैं राज्य स्तर में खेल के प्रथम आए हैं उनको 3 अंक, 2 अंक और 1 अंक यहाँ पर मिलेगा, तृतीय वाले को 1 अंक, ठीक है। तो ये चीज़ें भी आपको समझ गए होंगे। और इसके अलावा यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर क्वालिफिकेशन के भी आधार पर यहाँ पर मार्क्स मिलने वाले हैं। कोई कैंडिडेट मैट्रिक किया हुआ है तो 4 अंक मिलेगा, इंटरमीडिएट किया है तो 6 अंक मिलेगा, और यहाँ पर जो है ग्रेजुएशन किया है तो 8 अंक और पोस्ट ग्रेजुएशन किया है तो 10 अंक यहाँ पर मिलने वाले हैं, ठीक है। फॉर्म भरने की लास्ट डेट दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं 17 मार्च 2023 तक आपको इसको फॉर्म जो है ऑनलाइन आवेदन आपको कर लेना है। और फीस जो है मात्र यहाँ पर जो है आपको 100 रुपये यहाँ पर फीस जो है आपको लग रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं 100 रुपये मिनिमम जो है फीस यहाँ पर लग रहा है। तो 100 रुपये कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। और आप जो भी कैंडिडेट जो है जिनकी उम्र 19 वर्ष से लेके यहाँ पर जो है 40 वर्ष तक कैंडिडेट जो है इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो आप सभी को बढ़ चढ़ के इसमें हिस्सा लेना चाहिए, पार्टिसिपेट करना चाहिए। ऑनलाइन आवेदन करने का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस पर क्लिक करते ही दोस्तों आप इसके यहाँ पर जो है रजिस्ट्रेशन पोर्टल पर आ जाएंगे। और इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों इसका जो भी नोटिफिकेशन आपने देखा वो इसको डाउनलोड कर सकते हैं और अप्लाई now पे क्लिक करके इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो अप्लाई now पे क्लिक कर लेना है दोस्तों। और इसके रिगार्डिंग यहाँ पर जो है यहाँ पर आपको जो है रजिस्ट्रेशन करने का यहाँ पर ऑप्शन आपको मिल जाएगा। नीचे स्क्रॉल करके जाना है। रिक्वायरमेंट नेम में दोस्तों आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पर सबसे पहले होमगार्ड रिक्वायरमेंट आ जाएगा और यहाँ पर पोस्ट आपको सेलेक्ट करना है कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे कि रूरल होमगार्ड हो गया, अर्बन जनरल हो गया या अर्बन टेक्निकल के लिए यहाँ पर जैसे मैंने पोस्ट बताया था उस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों applicant name, date of birth, यहाँ पर मोबाइल नंबर भरना है। उसके बाद सेंड OTP करना है तो आपके मोबाइल नंबर पर OTP जाएगा, वो OTP यहाँ पर डाल के वेरीफाई कर लेना है। ईमेल ID डालना है और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर लेना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों लॉगिन वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो आपको दोस्तों एप्लीकेंट ID number मिल जाएगा, पासवर्ड यहाँ पर मिल जाएगा, उसको यहाँ पर लॉगिन करके यहाँ पर आगे फॉर्म को आपको भरना होगा, ठीक है। तो यही प्रोसेस है, इसी प्रोसेस को यहाँ पर फॉलो करना है। और जिन भी कैंडिडेट को कोई चीज़ नहीं समझ में आई है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स से कमेंट करके जरूर पूछिएगा, मैं उसका उत्तर जरूर दूंगा। और इस वीडियो में इतना ही। इस प्रकार की ऐसी ऑथेंटिक एंड जेन्युइन अपडेट के लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद।